जय हिंद मित्रों, हमारे YouTube channel study with Sharan IAS में आपका स्वागत है। हिंदी की इस विशेष क्लास में भारतेंदु हरिश्चंद्र का एक नाटक है अंधेर नगरी। बहुत ही कालजयी नाटक है ये। कौन सा नाटक है? अंधेर नगरी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है। ये अट्ठारह सौ इक्यासी में लिखा गया था। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अट्ठारह सौ इक्यासी में लिखा था। कब लिखा था? अट्ठारह सौ इक्यासी में लिखा था। इसमें, इस क्लास में हम इसकी प्रासंगिकता देखेंगे। प्रासंगिकता अगर पूछी जाती है, इसकी रंगमंचीयता, दो बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे, प्रासंगिकता और रंगमंचीयता। छोटा सा नाटक है, छह अंकों का, और ये एक ही दिन में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा था, जो बनारस की एक थिएटर कंपनी थी, उसी के लिए, बनारस की एक हिंदू नेशनल थिएटर कंपनी थी, उसके लिए इन्होंने लिखा था। एक दिन में लिखा था इस नाटक को, एक ही दिन में लिख दिया था। अक्सर ये होता है कि रंगमंच के अनुसार नाटक, नाटक के अनुसार रंगमंच तैयार होता है, लेकिन इस नाटक को इन्होंने रंगमंच के अनुसार एक दिन में तैयार किया था। उन्होंने जैसा देखा था कि नुक्कड़ नाटक में जिस तरह से ताम झाम लगता था, दुनिया भर के बवाल होता है और सब मंचीय मंचन करने में इतनी परेशानियाँ आती हैं, तो रंगमंच की उस समय की उपलब्धता, यानी एक नुक्कड़ नाटक के रूप में भी खेला जाए और इसको सिस्टम से पूरा लगा के भी खेला जाए, सारा मतलब इसमें ताम झाम भी लगा के खेला जा सके। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने इसको ध्यान से रख, ध्यान में रख करके इसी तरह के व्यवस्था के साथ इसको लिखा था एक दिन में। इसमें छः अंक हैं, छः अंक की हम क्रमशः चर्चा करते हैं। इसको इतना छोटा है कि ब्लैक बोर्ड पर हमने लिख दिया है। पहला दृश्य है इसमें, जो नाटक का पहला दृश्य है, बाह्य प्रांत है। बाह्य प्रांत में तीन लोग हैं। कौन कौन है? एक तो महंत जी हैं, उनके दो शिष्य हैं। महंत जी हैं, एक तो पहले महंत जी हैं, दो शिष्य हैं इनके, नारायण दास और गोवर्धन दास। ठीक, ये दो शिष्य हैं। गाते हैं, ये गाते हुए प्रवेश करते हैं। जैसे जो योगी होते हैं, गाते भिक्षा मांगते रहते हैं, उसी तरह के ये लोग हैं। तो ये मांगते हुए आते हैं, राम भजो राम भजो राम भजो भाई, राम के भजे से गणिका तरी गई। इसी तरह से लोग भजन अपना गाते हुए आते हैं। ये गीत जैसे लोक कथाएं भारत में प्रचलित हैं, सारंगा सदावृक्ष की या इस तरह से, इसी तरह से गीत नाटक के रूप में ही लिखा गया है। इसमें ढेर सारे काव्य हैं, ढेर सारे कविताएं हैं, वो आएगा अभी बार आपके सामने। और इस तरह से आते हुए आते हैं, जब प्रवेश करते हैं, इनका गीत खत्म होता है तो दूसरा दृश्य आ जाता है। क्या आ जाता है? बाजार।
पहले दृश्य में राम भजो राम भजो राम भजो भाई, राम के भजे से गणिका तरगी गाते हैं। उसके बाद महंत जी कहते हैं कि बच्चा गोवर्धन दास देखो, नारायण दास देखो, नगर बाहर से बहुत सुंदर दिखाई देता है, भिक्षा उच्छा कुछ मिले तो ठाकुर जी को भोग लगे। इस तरह से कहते हैं। तो वो दोनों को भेजते हैं, एक को पूरब भेजते हैं भिक्षा मांगने के लिए और एक को पश्चिम की तरफ भेजते हैं। और दोनों जब भिक्षा मांगने के लिए जाते हैं तो पहुंचते हैं एक बाज़ार, बाज़ार में पहुंचते हैं। बाज़ार सजा हुआ है पूरा, उसमें सब कुछ, सबके लिए कुछ न कुछ है। जैसे कबाब वाला, सब कबाब वाला सारी कबाब की सारी वैरायटी बेच रहा कि भरपेट कबाब चाहे जो खाओ, कबाब लबाब और सब क्या है, टके सेर है। घासी राम ये चना बेच रहे हैं, चने जोर गरम, ये पूरे जैसे आज भी चना जो बेचते हैं तो चना बेचते हुए गाते हुए रहते हैं अक्सर जो है। पहले अभी इस समय तो कम है, लेकिन एक पहले गांव में या देहात में जो मेले लगते थे उसमें चना बेचने वाले गाते हुए आते थे। आज भी कुछ चीज़ें अलग चीज़ें बेचते हैं तो गाते हुए इसी तरह गा रहा था। और उसमें एक लाइन आप ध्यान देने योग्य है, चना हाकिम सब जो खाते सब पर दूना टिकस लगाते। मैंने दूना टिकस मतलब टैक्स लगाते हैं। चना हाकिम सब जो खाते सब पर दूना टिकस लगाते। नारंगी वाला है, नारंगी वाला नारंगी बेच रहा है, ढेर सारे हर जगह की नारंगी बेच रहा है, सब टके सेर। हलवाई है, हलवाई सारी मिठाइयाँ बेच रहा है, टके सेर। कुजड़िन है, कुजड़िन सब्जी और फल बेच रही है। तो उसमें जो आपके मार्क करने वाली बात है, सब्जी और फल वो चिल्ला चिल्ला के बेच रही है, उसमें तमाम आपको बैंक मिलेगा, पढ़ेंगे जब आप, वो एक शब्द कहती जैसे काजी वैसे पाजी, मतलब इस नगर की विशेषता बता रही, जैसे काजी वैसे पाजी। इसी तरह से मेरा सारी जो सब्जियां हैं, चाहे चौराई, पालक, गोभी, आलू, बैगन जो भी है, आप टके सेर है, जैसे काजी वैसे पाजी। और हिंदुस्तान का मेवा, फूट और बेर बैर, इसे कहा हिंदुस्तान का मेवा, हिंदुस्तान का मेवा क्या है? फूट। फूट जानते हैं, ककड़ी जब पड़ती है तो ककड़ी बड़ी होती है तो फूट जाती है, उसको एक तो एक तरह फल हो गया और दूसरा फूट। अंग्रेजों की नीति क्या थी? फूट डालो राज करो, तो वो फूट। बैर, एक बेर फल है, दूसरा बैर, मतलब आपस में बैर। बैर कैसा? जाति में समाज बटा हुआ, ऊंच नीच में बटा हुआ, छुआछूत है, मंदिर में ना जाने दो, मस्जिद में ना जाने दो, मतलब तमाम सारे हिंदू मुस्लिम बटा हुआ है, तमाम पंथ है जो उनके पंथों में बटा हुआ है, ये बौद्धिस्ट है, जैनिज्म है, ये सिख हैं, हिंदू हैं, मतलब इस तरह जो बटे हुए हैं तो बैर। तो हिंदुस्तान का मेवा क्या है? फूट और बैर, इसका मज़ा सारे ले रहे हैं। पाचक वाला सबसे मज़ेदार तो पाचक वाला, पाचक मतलब चूरन बेचने वाला है, चूरन जो बेचते हैं, जो खाना खाते हैं पच जाता है, तो उसमें जो गाता है चूरन वाला वो बहुत ही ध्यान देने वाली है। जैसे क्या गाता है?
चूरन अमले सब जो खावें, चूरन अमले सब जो खावें, अमले मतलब जो का कचहरी में जो काम करने वाले लोग हैं या सरकारी ऑफिसों में जो काम करने वाला जो महकमा है वो, चूरन अमले सब जो खावें दूनी रिश्वत तुरंत पचावें। आज भी है। चूरन सभी महाजन खाते, महाजन लोग जब चूरन खाते हैं तो सारी जमा हजम कर जाते। चूरन साहब लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता, बड़े लोग खाते हैं पूरा हिंद हजम कर जाते हैं, जैसे अंग्रेज खा रहे थे। चूरन पुलिस वाले खाते तो क्या होता, सब कानून हजम कर जाते। तो ये इसकी जो पाचक वाले की है, ये इस तरह से गा गा के बेच रहा है। अब यहाँ आप देख सकते हैं कितनी प्रासंगिकता है इसकी। अगला है मछली वाला मछली बेच रहा है, जात वाला, देखो जात वाला इंपॉर्टेंट यहाँ है, टके शेर जात, जात ले लो जात, टके शेर जात, यानी हम टके के वास्ते ब्राह्मण से धोबी हो जाएं और टके के वास्ते धोबी को ब्राह्मण कर दें। मतलब जात की इतनी है कि उसका सारे प्रायश्चित, मान लें किसी को प्रायश्चित कराना, किसी को डांड भरना, आप प्रेमचंद का नाटक वो पढ़े होंगे तो होरी को क्या भरना पड़ता है, डांड भरना पड़ता है। जब उसकी बिरादरी से बाहर जाकर उसका लड़का शादी करता है तो क्या भरना पड़ता है, उसका हक्का हुक्का पानी खुलने के लिए बंद करना पड़ता है। ये ढकोसले थे, उस ढकोसले को यहाँ बताया गया है कि हम और वो सारे ब्राह्मण वर्ग के ढकोसले हैं जो ढकोसला वो करते हैं क्या, टके के टके शेर जाट, टके के वास्ते हम ब्राह्मण से धोबी हो जाएं और धोबी को ब्राह्मण कर दें। तो वही स्थिति है कि होरी के हमने बता रहे हैं, प्रेम प्रेमचंद का गोदान में जब होरी शादी कर लेता है तो शादी करने में आपत्ति नहीं है, आपत्ति है कि गैर बिरादरी में शादी किया तो उसमें आपत्ति ये है कि ये भात दे, अनाज दे, डांड भरे, कैश दे, तब जाकर के इसके ऊपर से हुक्का पानी या इसका जो प्रायश्चित है पूरा होगा, इसका जो दोष है, इसने जो गलती की है वो गलती मिट जाएगी, अन्यथा नहीं मिटेगी, मतलब उसको लूटने के बाद मिटेगी। तो वही स्थिति है, टके यानी पूरा जो सिस्टम है पूरा कहाँ केंद्रित है, धन केंद्रित है, सब टके शेर है, बिना तर्क का है, धन केंद्रित है, सारा सिस्टम धन केंद्रित है, धन के इर्द गिर्द ही सारी चीज़ें घूम रही हैं और बिना तार्किकता यानी लूट रहे हैं। टके शेर मतलब क्या कि अंग्रेज़ों को जो भी चाहिए वो वहीं से उन अपनी कीमत पर, यानी हम दस रुपये में ये भी लेंगे, दस रुपये में तुम्हारा वो भी लेंगे, तुम्हारे या एक रुपये में तुम्हारा ये लेंगे, तुम्हारा एक रुपये में वो भी लेंगे, तुम्हें जो करना हो कर लो। तो वो बता रहे हैं कि ये सब टके शेर है। बनिया सारे मसाले, सारे अनाज सब बेच रहा है, सब टके शेर। इसके बाद तीसरा, तीसरा दृश्य है जंगल का। जंगल में यहाँ जाते हैं भीख मांगने, भिक्षा मांगने, बाजार जाते हैं, बाजार में जाने के बाद भिक्षा देखते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं, सारी चीज़ आते हैं तो वो भिक्षा लेकर के सात आने पाते हैं, उसमें साढ़े तीन किलो मिठाई वो लेकर के आते हैं। और तीसरे दृश्य जंगल में गोवर्धन दास को साढ़े तीन किलो मिठाई लेके आते हैं, बाकी दोनों लोग वो जंगल में मिलते हैं। मिलने के बाद देखते हैं गठरी भारी है गोवर्धन दास की, अब भारी है तो माल भी होगा, साढ़े तीन किलो मिठाई रखा हुआ था, तो खोला, देखा रही बेटा, महंत जी कहते हैं बेटा तुमको कोई बड़ा असामी मिल गया था क्या, इतना सारा माल ले आए हो? तो बताने लगा कि यहाँ तो सब बाबा जी टका शेर हैं, बाबा गुरु जी सब टके शेर हैं, खूब छक के खाएंगे आज मिठाई, इतने सारे हैं। तो कहते हैं कि ऐसा तो यहाँ तो कुछ गड़बड़ है। कहा नहीं बाबा जी, यहाँ बस टके शेर भाजी टके शेर खाजा, अंधेर नगरी चौपट राजा। ये अंधेर नगरी है, चौपट राजा है, टके शेर भाजी टके शेर खाजा, मतलब कोई नियम नहीं है, कोई कानून नहीं है, सब टके शेर है और ये स्थिति है। तो महंत जी कहते हैं सेत सेत सब एक से जहाँ कपूर कपास, यानी जहाँ पर सारी चीज़ें एक जैसी हों, यानी सब धान बाईस पसेरी ही हों, तो ऐसे देश कुदेश में, ऐसे देश कुदेश में कबों न कीजे वास, यानी जहाँ पर तर्क को कोई स्थान ही ना मिले, बिना तर्क की सारी चीज़ें हो, जो इतना शोषण हो, शोषित और शोषण में कोई समानता, कोई विभेद ही ना हो, तो ऐसे देश में रहना ठीक नहीं है बच्चा, तुम भी चलो हम भी चलते हैं। बहुत समझाते हैं गोवर्धन दास को, लेकिन गोवर्धन दास रुक जाता है, तो नारायण दास और महंत जी चले जाते हैं वहाँ से। ये बैठ के अपना मिठाई खाता है और मिठाई खा के खूब मोटा गया। कौन? गोवर्धन दास। चौथा दृश्य है राज्यसभा। राज्यसभा, राजा बैठा हुआ है, मंत्री हैं। तब तक तमोली पान लेके आता है, तो बताता है, पान लेने के लिए कहता है, पान ले आया हूँ। तो उसको सुनाई पड़ता सुपनखा आई है, चौंक जाता है। अब चौंकने के बाद वो कहता है कि जब वो चौंक जाता है तो कहता है किसने इतनी इतनी भयानक शब्द बोला? तो बताता है कि ये जो पान लाया है, तो पान वाले को जो है सौ कोड़े लगाए जाए। तो कहता अरे महाराज उसमें कि उसकी क्या गलती, उसने तो पान में कत्था ज़्यादा लगा दिया था या पान इस तरह बना दिया था। तो कहता तमोली को लगाया जाए दो सौ कोड़े। फिर मंत्री जी कहते हैं कि अरे महाराज जी सोचे कि अभी ये तो गड़बड़ हो जाएगा, तो कहते हैं कि जो इसमें पान वाले तमोली कौन सी गलती, तो सुपनखा नाम ही गलत है, सुपनखा नाम से हुआ है। तो तो कहता अरे सुपनखा मंत्री जी आप भी बहुत ऐसे हैं और रानी को बता करके तुमको मैं सज़ा दिलवा दूंगी, दिलवा दूंगा कि तुम जो है ये सौत की बात करते हो, सुपनखा को सौत कहता है, इस तरह से राजा। फिर अचानक एक चिल्लाता हुआ आता है कि कल्लू आता है, वो उसकी बकरी मर जाती है, दीवार गिर जाती है, तो दुहाई देता है।
तो राजा कहते हैं कौन है? बुलाया जाता है, बोलता है क्या हुआ? बकरी गिर गई, बकरी दीवार गिर गई, बकरी मर गई। तो कहता क्या बकरी गिर गई दीवार मर गई? कह नहीं महाराज, दीवार गिरी बकरी मरी। तो कहा बकरी मर गई तो किसी को सज़ा मिलनी चाहिए, दीवार को फांसी लगा दो। कहते महाराज दीवार को कैसे फांसी लगाए? कि उसके किसी परिचित को फांसी लगाओ, हित दोस्त रिश्तेदार बेटा पति का। दीवार तो बना होता किससे? चूने से, पत्थर से, गारे से महाराज, तो उसको कैसे फांसी लगेगी? तो कहता ठीक है, जिसने दीवार बनाई उसको लगा दो। तो फिर उसके उसको खोजते हैं जो मिस्त्री है, उसको फांसी लगाने की बात करते हैं। तो कहता है महाराज मेरी कौन सी गलती, चूना जिसने बोदा जिसने बनाया, चूने जिस दीवार बनी है उस जिसने बनाया उसकी वजह से ये दीवार नहीं ठीक से बनी और गिर गई। तो कहे उस चूने वाले को फांसी लगा दो, जिसने बनाया तो बना उसको बुलाया गया फांसी लगाने के लिए। तो उसने कहा महाराज मेरी कौन सी गलती, जो मैंने बनाया उसमें पानी ज़्यादा मिला दिया भिस्ती ने, तो कहा भिस्ती को फांसी लगाओ, भिस्ती को बुलाया गया। कहा महाराज मेरी कौन सी गलती, इसमें जो भस मसक बनी है जिसमें पानी भर के लाता हूँ बड़ी है, तो कहीं किसने जिसने मनक मसक बनाया उसको बुलाओ। तो मसक वाला बुलाया गया। अब मसक वाला कह रहा महाराज मेरी कौन गलती, बकरी जिसने बेची, जिसकी स्किन से मसक बना चमड़े से, वो बक, बड़ी बकरी उसने बेच दी, कहा उसी को बुलाओ बकरी वाले को। कहा क्यों भाई बकरी वाले तुमने इतनी बड़ी इतना इतनी बड़ी बकरी क्यों टके से बेच दी? क्या महाराज कोतवाल की सवारी निकली थी, उसमें मैं छोटी बड़ी ध्यान नहीं कर पाया, इसलिए जो है बड़ी एक टके सेर में बड़ी बकरी बिक गई, मेरी कौन सी गलती? कहे कोतवाल को फांसी लगा दो, क्यों उसने धूमधाम से उस समय सवारी निकाली, बकरी मरी है तो किसी न किसी की फांसी तो होनी ही होनी है। अब परेशान कोतवाल को पकड़ के लाया गया, फांसी के लिए तैयार किया गया। अब फंदा छोटा, कोतवाल जी पतले थे और फंदा बड़ा था, आ ही नहीं रहा था। तो सोचे कि अच्छा अब क्या किया जाए, अच्छा किसी को पकड़ के फांसी लगा दो जिसका फंदा जिसका गला इसमें आ जाए। गए इनको मोहत छक की मिठाई खा रहे थे, पकड़ के गोवर्धन दास जी को उठा लाए सब चारों। ये कह रहे कहाँ ले जा रहे हो? कह रहे खूब मोटाए खा करके चलो आज सब मज़ा निकलेगा। ले गए, चिल्लाने लगे, सब कुछ हुआ। तो गोवर्धन अपने गुरु को याद किए तो महंत जी और नारायण दास आए तो बताए बच्चा क्या हुआ, बताए इनको। और ये है कौन सा दृश्य, ये है जब ले जा रहे हैं छठा दृश्य शमशान का। पांचवें दृश्य में जब ये गाते हैं, जब इनको पकड़ के ले जाने के पहले वाली बात है, तो ये गाते हुए बैठे रहते हैं, चाचे मारे मारे डोले छली दृष्टि चढ़ चढ़ के बोले, सिर चढ़ चढ़ बोले, साँच कहे जे पनही खाए और झूठे बहुविध पदवी पाए। वो राज उस राज्य की बताई भलाई बता रहे हैं या अच्छाई बता रहे हैं, क्या है? साँच कहें तो पनही खाए, यानी साँच सच्ची बात कहो तो जूता खाओ और झूठे बहुविध पदवी पावें।
और चापलूसी करो, उल्टी सीधे पढ़ा दो उसी मंत्री की तरह, जो भी राजा को अगर पढ़ा दो तो खुश रहो। अंधा धुंध बचे सब देसा, मानव राजा राहत विदेशा। ये सब किसके लिए है? देखिए ये सब ब्रिटेन के जो समय विदेशी शासन था उसके खिलाफ एकदम है। ये बैंक बैठ के खा रहे हैं तब तक उठा ले जाते हैं। अब छठा दृश्य शमशान का है, जहाँ पर बाबा जी आ महंत जी आके के गोवर्धन गोवर्धन दास से मिलते हैं, तो उनको समझाते हैं कि बाबा राय मशवरा करते हैं दोनों। उसके बाद महंत जी पुलिस वालों को समझाते हैं जो पकड़ के ले जाते हैं, उनको कहते हैं कि भैया रुको, मैं अपने शिष्य को अंतिम दे दूँ, अंतिम उपदेश। तो कहते ठीक है दे दो। तो कान में उनको कुछ कहते हैं, तो फिर उसको कहते हैं बच्चा मैं आज फांसी चढ़ूंगा। तो कहते हैं नहीं मैं चढ़ूंगा। गोवर्धन दास कहते हैं, महंत कहते हैं मैं चढ़ूंगा। दोनों खुज्जत दे करके पुलिस वाले कहते हैं क्या हो गया? तो बताया, राजा फिर बुलाया, कह रहे बोलो बोलो बोलो। वो कहते हैं कि ये लोग लड़ रहे हैं हम करेंगे। तो कैसे क्यों? तो महंत जी कहे कि आज स्वर्ग का द्वार खुला हुआ, सीधे स्वर्ग जाएगा जो जाएगा ऊपर। तो कोतवाल कहता नहीं नहीं नहीं, फांसी मुझको ही है, मैं चढ़ूंगा। फिर राजा कहता हमारे आछत कौन स्वर्ग जा सकता, आज फांसी की तैयारी करो मैं चढ़ूंगा। तो राजा खुद ही फांसी पे चढ़ जाता। तो ऐसे मतलब कहने के मतलब तार्किकता नाम की यहाँ पर कोई चीज़ नहीं है। अब पहली चीज़ देखिए यहाँ पे, चना हाकिम सब जो खाते, प्रासंगिकता देखिए, चना हाकिम सब जो जात खाते सब पर दूना टिकस लगाते, यानी टैक्स दुगना है। हाकी हाकिमों को कोई तर्क नहीं है, कोई लॉजिक नहीं, उनको केवल शोषण करना है और वो टैक्स अपनी मनमानी लगाते रहते हैं। दूसरा, यहाँ पर पढ़े लिखे ईमानदार लोगों को कोई कदर नहीं है। क्या है, जैसे उस समय था आज भी है। अगर आप मेहनत से ईमानदारी से काम करते हैं तो कदर उतनी नहीं इतनी होनी चाहिए। थोड़ी सी स्थितियाँ सुधरी हैं लेकिन वो चीज़ें नहीं हैं, अभी भी है। जैसे काजी वैसे पाजी, यानी काजी और पाजी दोनों शीर्ष पे हैं, दोनों मज़े कर रहे हैं, लेकिन बीच का बीच का जो आदमी है वो पिस रहा। जो पाजी है वो अपना पाजीपना से बदतमीजी से ऐश कर रहा है। माफिया है, आप देख लीजिए बड़े बड़े माफियाओं को, बड़े बड़े घरानों को, ऐसा ऐश कर रहे हैं। बैंक से पैसा लेके लूट के ऐश कर रहे हैं, कोई माफियागिरी करके ऐश कर रहा है, कोई बड़े बड़े टेंडर लेके ऐश कर रहा है, सब ऐसे ही ऐश कर रहे हैं। जैसे काजी। और जो सर्विस सेक्टर में है, सरकारी क्षेत्र में है, वो बड़ी बड़ी पोस्ट पे वो ऐश कर रहे हैं, पैसा दुनिया भर का पैसा कमा रहे हैं। आज भी ये फूट और बैर, हिंदुस्तान का मेवा फूट और बैर, यानी कैसे लोगों पर अपना अपना हक निकालना है, ये चीज़ें आज भी लोग जान रहे हैं। अब पाचक वाले की बात सुनिए, आज से प्रासंगिकता देखिए। चूरन अमले सब जो खावें, चूरन अमले सब जो खावें, दूनी रिश्वत तुरंत पचावें। अब देखिए, अमलों का रिश्वत लेने का जो परंपरा है आज कम हुई क्या? नहीं कम हुई ना। आज भी रिश्वत के मामले में कहीं भी कोई कमी नहीं है। रिश्वत आदमी लेता है और बड़े आराम से ले रहा है। बस रिश्वत की जो सीमा है इस लेवल तक बढ़ गई है कि रिश्वत ले करके अगर टाइम से आप काम कर दीजिए तो आपको ईमानदार में गिनती हो जाती है। पैसा ले करके, वेतन तो सरकार दे रही है, वेतन तो ले रहे हैं, उसकी बात ही मत कीजिए। चूरन सभी महाजन खाते, जिससे जमा हजम कर जाते। आज भी अगर आप प्राइवेट बैंकों से पैसा लीजिए, दुनिया भर का पैसा लेते हैं, उसका ज़बरदस्ती वसूलते हैं। चूरन साहब लोग जो खाता, सारा हिंद हजम कर जाता। आज भी है, बड़े बड़े लोगों को देश से कोई मतलब नहीं। अगर उनका दो रुपये का फ़ायदा हो रहा तो देश का दो लाख का नुकसान करने में उन्हें ज़रा भी हिचक नहीं है, एक पैसे की हिचक नहीं है। 99 परसेंट लोगों को देश से कोई मतलब नहीं है। वो क्या करते हैं, अपने दो रुपए के फ़ायदे के लिए भ्रष्टाचार करेंगे, मर्डर करेंगे, कत्ल करेंगे, रेप करेंगे, जो भी चाहता उनके मन में आता वो करते हैं। इतने निर्द्वंद हैं, रोज़ घटनाएं घटती रहती हैं। चूरन पुलिस वाले खाते, सब कानून हजम कर जाते। आज भी देखिए कानून के मामले में पुलिस वाले जो कोलकाता में अभी रेप का काट कांड हुआ है महिला डॉक्टर के साथ, वहाँ पर लिपा पोती पुलिस वाले ने पहले की है, सुसाइड क्या दिखाया, जबकि इतने खरोच थे उसके हाथ पर, उतने हाथ पैर तोड़ दिए गए थे, पता नहीं क्या क्या दुर्घटना हम हमने देखा नहीं उसको। लेकिन यह है कि जैसा न्यूज़ में आया है कि ये स्थितियाँ थीं कि व्यक्ति इतनी निर्दयता से मारा गया था कि आदमी खुद उतनी चोट नहीं पहुंचा सकता जितना इनको हुआ था। उसके बाद भी सब कानून हजम कर जाते हैं। उन लोगों को कैसे छोड़ा गया पता नहीं, सस्पेंड हुए कि नहीं हुए, लेकिन यह है कि सब कानून हजम कर गए थे। तो प्रोटेस्ट इतना ज़बरदस्त था कि सब लोग को जाना पड़ा। इसके बाद मछली वाला मछली बेच रहा, टके शेर जात। आज जात की स्थिति आज देख लीजिए, टके शेर ब्राह्मण से धोबी हो जाए और धोबी को ब्राह्मण कर दें। धर्म परिवर्तन आज ही पेपर में है कि धर्म परिवर्तन के नाम पर कई लोगों को सजाएं हुई हैं। आज ही पैसे के लिए लोग, ये स्थितियां हैं कि पैसे से लोग धर्म परिवर्तन कर लेते हैं। तीसरा दृश्य, सेत सेत सब एक से जहाँ कपूर कपास, ऐसे देश कुदेश में कबो न कीजे वास। प्रासंगिकता देखिए, मतलब जहाँ पर सब धान बाईस पसेरी है वहाँ पर स्थितियाँ कुछ न कुछ तो खराब हैं। टके सेर भाजी टके सेर खाजा, अंधेर नगरी चौपट राजा। तो कुछ न कुछ स्थितियाँ खराब हैं। ऐसे जगह पर रहने पर कोई, ये किसके लिए है? ब्रिटिश राज के लिए है।
और कहीं न कहीं आज भी हर सामाजिक संदर्भ में या उसके संदर्भ में अगर सर्वांगीणता में देखा जाए तो ये स्थितियाँ आज भी कहीं न कहीं कायम हैं। और ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठा की और बेईमानी की अगर दोनों को एक पलड़े पर रख दिया जाए, दोनों बराबर नहीं है। आपको जो बेईमानी वाला पलड़ा है पलड़ा है वो भारी ही मिलेगा, ईमानदारी वाला पलड़ा तो हल्का मिलेगा, उसको तो कोई पूछने वाला नहीं है। तो ऐसे देश में कुदेश में, लेकिन मजबूरी है, कहाँ वास करें। राज्यसभा वाली स्थिति आप जानते हैं कि किस तरह से गैर तार्किक होकर के आज भी अगर संविधान ना होता तो उसको भी तोड़ते मरोड़ते लोग रहते हैं। और संविधान और सरकार की संकल्प अगर इस तरह से ना हो कि ठीक से इम्प्लीमेंटेशन हो, तो हाकिम जो होता है या जो पावर में होता है, जो तत्कालीन पावर में होता है, तदर्थ जो आप जिसके हाथ में उस समय जांच होती है, वो तो उसको तोड़ता मरोड़ता रहता है अपने हित के लिए, अपने पैसे के लिए। आज भी जो जांच अधिकारी हैं उनको पैसा दीजिए या उनको मैनिपुलेट करना बहुत आसान होता है, वो अपना आराम से पैसा लेकर के मैनिपुलेट हो जाते हैं, काम ओके करने वाला इधर उधर अगर बहुत बड़ी घटना नहीं है, नहीं तो पूरी जब सब जनता इन्वॉल्व हो जाती है समस्या समस्या तो उसके लिए हो जाती, तो उनको करने पड़ता है। इसके बाद पांचवें दृश्य में इसकी प्रासंगिकता देखिए। सांचे मारे मारे डोले, छली दृष्टि सिर चिड़ चिड़ बोले, साँच कहें तो पनही खाएं, झूठे बहुविध पदवी पावें, अंधाधुंध मचे सब देसा, मानव राजा राहत विदेशा। अब ये देख लीजिए कि ये चीज़ें कितनी आज भी सच हैं। सांचे मारे मारे डोले, छली दृष्टि सिर चढ़ चढ़ बोले, आज भी है। तलवे चाटने वाले शीर्ष पर रहते हैं, पद पदोन्नत होती है, चाहे सरकारी नौकरी हो चाहे प्राइवेट हो। और छली दृष्टि सड़ चढ़ चढ़ बोले, सांचे मारे, जो सरकार सांचा आदमी है, जो ईमानदारी से काम कर, मेहनत से काम करता है, उसे तो हाशिए पर ही रखा जाता है, उससे दो चाबुक उसको पड़ता है। कहते नहीं कि जो चलने वाला बैल है उसको ही दो डंडे पड़ते हैं, तो वो डंडा पड़ता है उसको। सांच कहें तो पनही खाएं, झूठे बहुविध पदवी पावें। सच्ची बात बोलो तो डंडा मिलेगा, दस लोग आपके विरोधी हो जाएंगे, और झूठ कह करके आप अपना काम भी निकालेंगे और दस लोग वाह वाह भी करेंगे। अंधाधुंध मचे सब देसा, मानव राजा राहत विदेशा। अब यही लगता है कि आज भी है, राजा से मिलना कितना कठिन है। आप प्रत्यक्ष रूप से मिलना चाहें तो महीनों लग जाएंगे। आप हमारे प्रधानमंत्री से, राष्ट्रपति से, या किसी मंत्री से, किसी विधायक से, किसी सांसद से मिलना हो तो इतना आसान नहीं मिलना। चुन के आप भले भेजते हैं, कहते हो कि आपके प्रतिनिधि हैं, लेकिन मिलना आसान नहीं होता है। तो मानव राजा राहत विदेशा। छठा दृश्य शमशान है। जानते हैं किस तरह से गैर तार्किक, उसी कहने के तात्पर्य यह है कि उनको उन्हीं की भाषा में अगर आप समझाने की क्षमता नहीं है तो आप बच नहीं सकते हैं। सठे साठम समाचरित।
महंत जी जब आते हैं अपने शिष्य को बचाने के लिए क्या कहते हैं, चाल चलते हैं उपदेश देने का, और कहते हैं कि तुम नहीं चढ़ो मैं चढ़ूंगा, क्योंकि स्वर्ग का द्वार आज खुला हुआ है। यानी उनको उसी की भाषा में उन्होंने समझाया, तभी जाकर के वो बच पाया, नहीं तो उसको फांसी लग जाती। तो इस तरह से देखते हैं प्रासंगिकता आज भी उतनी ही है जितनी उस समय थी, इसकी प्रासंगिकता में जरा भी कमी नहीं आई थी। अब आती है रंगमंचीयता की बात। रंगमंचीयता की बात अगर करें तो रंगमंचीयता में अगर देखा जाए तो ये नाटक रंगमंच को ध्यान में रख करके अठारह सौ इक्यासी में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने एक दिन में लिखा था। इस नाटक के अनुसार रंगमंच नहीं बना, रंगमंच को नहीं करना है, रंगमंच के अनुसार इसको लिखा गया था। इसीलिए रंगमंचीयता को ध्यान में रखने के कारण ये जो है नुक्कड़ नाटक के रूप में कम संसाधन में आराम से खेला जा सकता है। इसमें जो भाषा है, जैसे पहले दृश्य में क्या कहते हैं गो महंत जी गोवर्धन दास से कि बच्चा नगर बहुत सुंदर दिखाई दूर पड़ रहा है दूर से, देखो भिच्छा उच्छा कुछ मिले। अब उत्तर भारत में भिच्छा उच्छा, लोटा ओटा, थाली वाली, इस तरह तमाम सारे शब्द बोल दिए जाते हैं, तो कॉमन शब्द है। तो जो भाषा की तारतम्यता है वो बनी हुई है और प्रवाह जो है छह दृश्य हैं, तो छह दृश्य में जो कथानक है, कथानक और संवाद और दृश्य सारे का प्रवाह बना हुआ है लगातार। इसमें नाटक की रंगमंचीयता वो अच्छी होती है जिसमें निर्देशक के लिए, जो कलाकार हैं उनके लिए, एक्टर के लिए, अपने निर्देशक के लिए, एक्टर के लिए या जो उसको उसमें और भाग लेने वाले हैं उनके लिए कुछ क्रिएटिव, क्रिएटिव होने की संभावना होती है। तो यहाँ पर पूरी संभावना है। और दूसरी चीज़ जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि बजट इसका कैसे या रंगमंच के अनुकूल है कि नहीं। तो रंगमंच में हम देख रहे हैं कि कोई भी दृश्य ऐसा है, एक से छठवां दृश्य में बाज़ार का दृश्य है, चाहे बाज़ार के दृश्य में सारे दृश्य ऐसे ही हैं, बाह्य प्रांत का दृश्य है, तीन लोग हैं, इसमें सब वही बेचने वाले हैं। तीसरे दृश्य में जंगल है, अरण्य है, तो पर्दे से ये सब काम चलाया जा सकता है छोटे मोटे। राज्यसभा का दृश्य है, ये भी बनाया जा सकता है, तीन चार लोग बैठे हुए हैं। पांचवा दृश्य अरण्य है, जंगल है, तो छठा शमशान है, तो ये कोई बहुत बड़ी नहीं है, आराम से इसको बनाया जा सकता है और छोटे मोटे इफेक्ट पैदा करके किया जा सकता है। इसमें अगर हम चाहें तो बड़े इफेक्ट भी या पैसा लगा करके या रंगमंच को और आधुनिक बना करके भी खेला जा सकता है। एक डेढ़ घंटे में, डेढ़ घंटे में पूरा नाटक ख़त्म हो जाएगा। नुक्कड़ नाटक के रूप में ये हर जगह कहीं भी एक डेढ़ घंटे में आराम से ख़त्म करके पूरा मनोरंजन किया जा सकता है। और ये हर युग के लिए बेहतरीन है। बेहतरीन इसलिए कि इसका रंग रंगमंचन तो आसान है ही है, गाने वाने भी इसके जो है इसमें अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं किस तरह से इसको यूज करना है, जो इसमें कविताएं यूज हुई हैं, क्योंकि ये प्रासंगिकता है, इसको अपने हिसाब से आप आगे पीछे कर सकते हैं। और रंगमंच की दृष्टि से इसको जो है इतने आराम से खिला सकता है, इतने कम समय में, इतने मतलब बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे होने की ज़रूरत नहीं है। भाषा देख ही रहे हैं, भाषा ऐसी है कि जो कोई भी इसको बोल लेगा, क्लिष्टता एकदम नहीं है। जैसे उनके जयशंकर प्रसाद के नाटकों में आप स्कंदगुप्त देख लीजिए, स्कंदगुप्त का जो भाषा है वो बहुत ही बेहतरीन या उच्च स्तर की भाषा है, उसको सामान्य नागरिक के लिए मुश्किल है, एक पढ़ा लिखा विद्वजन होना चाहिए उसको नाटक के मंचन के लिए, लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। यहाँ के मंच इस नाटक के मंचन के लिए कोई विद्वजन नहीं होना, विद्वा बहुत विद्वान होने की जरूरत नहीं है, सामान्य भाषा पकड़ रखने वाला भी आराम से इसका संवाद बोल सकता है। और संवादों संवाद जो इसके हैं वो जैसे कबाड़ी वाला है, चने जोर गरम, या कुजड़िन है, जैसे काजी वैसे पाजी, टके सेर भाजी टके सेर खाजा, हर चीज़ हर हर भाजी टके सेर। तो मतलब इस तरह से भाषा, सबकी भाषा चूँकि पाचक वाला, कुजड़िन, नारंगी वाला, घासी राम, बनिया है, जात वाला, मछली वाला, मतलब सारे लोग ऐसे हैं जो कॉमन मैन हैं, वो धरती से जुड़े लोग हैं या आपस के आप आपके आसपास के हैं, तो उनको उनकी भाषा उसी अनुसार उसी प्रवाह के अनुसार रखी गई है। मतलब ऐसा नहीं कि जो चना बेच रहा वो बहुत उच्च स्तर की जो संश्लिष्ट भाषा है, कह सकते हैं कि बहुत ही परिष्कृत भाषा वो बोलेगा, नहीं। सेत से सब एक से, जहाँ कपूर कपास, ऐसे देश को देश में कबून कीजिए वास, मतलब ऐसे ही भाषा बोलेगा। जात पात पीछे नहीं कोई, हरिका भजे सो हरिका होई। तो भाषा एकदम से बहुत, इसी वजह से इसका रंगमंचन बहुत ही आसान है। तो हम देख लिए कि इतना छोटा नाटक, प्रासंगिकता इसकी कालजयी है और रंगमंचीयता इसकी बहुत ही आधुनिक से आधुनिक है, आसान से आसान है, कम बजट में, और इसीलिए इतना मंचन हुआ इसका। जितना नुक्कड़ नाटक इसका खेला गया है उतना शायद ही किसी नाटक का खेला गया हो। Thank you for watching. अगर विजय अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। Thank you.